लॉकडाउन को आशा नेगी ने खुद के रिए माना लखी क्या इस वक्त नहीं आ रही आशा को रित्विक की याद आखिर कैसे बिता रही हैं आशा अपना क्वारिंटीन चलिए जानते हैं पवित्र रिष्था से पहचान पाने वाली आशा ने की इन दिनों काफी सुर्खियों में हैं इसकी दो वज़ा है एक वज़ा है उनका ब्रेक अप तब ही दूसरी वज़ा है उनकी वेब सीरीज बारिश जिसमें वो नजर आ रही है बॉलिवुड आक्टर शर्मन जोशी के साथ दो महीने हो गए हैं और हर कोई इंतजार कर रहा है कि कब लॉकडाउन खतम होगा लेकिन आशा है जो इस लॉकडाउन को खुद के लिए लगी मान रही है आशा ने कहा वेल मुझे घर में रहना पसंद है मैं लॉकडाउन में खुद को लखी मानती हूँ मुझे बाकियों का नहीं पता लेकिन मैं इस लॉकडाउन को बहुत जादा मिस करूंगी वेल जब आशा से पूछा कि वो इस वक्त क्या मिस कर रही है तो उन्होंने कहा मैं शूर पर जाना मिस करती हूँ बरतन और कपड़े धोकर में ठक गई हूँ मैं चाहती हूँ कि कोई मेरे ले खाना बनाए और मुझे खिलाए लोगडाउन खतम होने के बाद मैं मेरे फेवर्ट रेस्टराउन जाना चाहती हूँ और दहरादू जाना चाहती हूँ ममी से मिलने वेल अब तक आशा और रित्विक दोनों ने अपने ब्रेक अप के बारे में कुछ नहीं कहा है लेकिन फैन्स बे सब्रे से इंतिजार कर रही हैं इन दोनों के जवाब का वेल आप इस लोगडाउन में क्या स्पेशल कर रहे हैं बताइए हमें कमेंट बॉक्स में तब तट स्टे टून विट अस